नमस्कार दोस्तों, सभी साधक भाई बहनों को एवं सभी नए जुड़े हुए सब्सक्राइबरों को मैं अपने इस चैनल में उनका स्वागत करता हूं। साधक भाई बहनों, उम्मीद है आपके नवरात्रि अच्छे बीते होंगे। इस दौरान बीच में कुछ व्यस्तता के कारण मैं वीडियो कम बना सका। आशा है आप सभी सहयोग देंगे। आपके लिए साधनाओं का सिलसिला जारी है। जागृत और उग्र साधना जो कि सिद्धि के लिए संभव है, जिनके मंत्र पूर्ण हो, क्रिया पूरी हो, वैसे साधनाएं मैं आपके लिए लाने के लिए तत्पर हूँ। उसी साधना की श्रृंखला में आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ प्रेत राज की साधना। जी, ये साधारण प्रेत नहीं है, ये प्रेतों का सरदार है। इसके अंडर सौ प्रेत चलते हैं और ये बड़ा बलिष्ठ होता है। एक पुराना अनुष्ठान है जो कि समय गुजर जाने के साथ साथ बहुत कम हो गया। ये जो प्रेतराज की साधना है, इसमें सिर्फ आपने शमशान में एक दिन जाना है। उसके बाद आपको शिव जी के मंदिर की परिधि में कहीं भी बैठ करके एक जगह आपने आसन लगा लेना है। उसके बाद शिव जी के मंदिर में अर्धरात्रि में पूजा करके और जो उसको धूप दीप इत्यादि पहले शंकर भोले को देनी है, गणेश जी को, शंकर भोले को, गुरु का सिमरन करके फिर आपने संस्कारित माला से ये मंत्र का जो है जाप करना है, उसके उसको बुलाना है। मंत्र छोटा सा ही है, लेकिन मैंने बहुत जगह कोशिश की देखने की, सबके पास तकरीबन आधा ही मंत्र है। जब आप आधा मंत्र लेके घूमोगे तो आपको सिद्धि कहाँ से मिले? आप खुद ही इतना विद्वान बन जाते हैं कि दूसरे से कोई विद्या लेना नहीं चाहते, और दूसरे भी ऐसे हैं कि आपको छोटी-छोटी चीज़ें उठाकर बड़ा बता करके बेच देते हैं। हमें खेद है कि ऐसे कुछ लोग हमारे समाज में व्याप्त हैं जो अपने लालच के कारण दूसरों को ठगने के लिए तत्पर रहते हैं।
साधनाओं को बेचा नहीं जा सकता। हाँ, इसमें ये होता है कि शास्त्र मत ये है कि किसी भी शिष्य को उसकी पात्रता देखते हुए ही साधना देनी चाहिए। यदा कदा सबको साधना नहीं दे सकते। यही कारण है कि मैं अपने वीडियोस में यदि साधना डालूंगा तो मंत्र नहीं डालूंगा, मंत्र डालूंगा तो साधना नहीं डालूंगा। ये साधना 42 डेज़ की है और इससे एक बहुत ज़बरदस्त जो है वो प्रेत, जिसे प्रेतों का सरदार बोलते हैं या आप कहिए कि प्रेतराज, जी हाँ, प्रेतों का राजा, वो आपके साथ आ जाएगा। इसमें इस प्रेत के चोटी होती है। जी हाँ, वही साधक इसको करें जो कि उस समय जब कि कोई दिव्य शक्ति उनके सामने आई उससे डट के सामना कर सके। जी बिल्कुल, इसमें कमज़ोर दिल वाले, हृदय रोगी और समझिए कि जो डर डरपोक किस्म के या कमज़ोर दिल वाले बंदे हैं, उनके लिए इस साधना में कोई स्थान नहीं है। आ, किसी भी शक्ति को तब कमाया जाता है जब आप प्राणों के ऊपर खेल जाते हो। कोई भी शक्ति आपको ऐसे ही नहीं मिलती। तो ये इतना ज़बरदस्त साधना है, इससे आप किसी भी बंदे का भूत प्रेत वर्तमान कोई भी चीज़ लाना मंगाना, किसी के ऊपर भूत प्रेत इत्यादि की अन्यत्र कोई पीड़ा है उसको भी दूर कर सकते हो। अगर आप इस प्रेत से कोई गलत काम करवाएंगे तो ये वैधानिक है, ये आपको भुगतना पड़ेगा, मुझे नहीं। और इसकी दोस्तों चोटी रखनी होती है, चोटी उखाड़ के इसकी रखनी होती है। इससे चोटी ले लेते हैं, वो चोटी या आपको प्यार से दे दे, वैसे प्यार से तो कौन देगा नहीं, उसको आपको उखाड़नी पड़ेगी। तो ये इतना शक्तिशाली, मैं जैसे आपको बता रहा था, आपको दूर की पास की सभी खबरें दे देगा, कहाँ कोई खो गया है उसका भेद बता देगा, आ, कोई घर में कोई प्रॉब्लम है उसको बता देगा, कोई सामान कहाँ रखा। देखिए, ये चलाने वाले के ऊपर होता है, चलाने वाला सौ काम ले ले और ना चलाने वाले से एक भी ना लिया जाए। वो तो फिर बहानाबाजी हो गई कि हमें करना कुछ नहीं है, खाली हमें समय व्यतीत करना है।
ये साधना एक आ, सुनते हैं एक बंदे के पास थी, वो जानकार है, हमारा दोस्त का दोस्त है आगे, उसके पास ये साधनाएं हैं और अक्सर उसके पास जाने वाला कभी निराश नहीं होता। कोई साधक यहाँ कोई याचक उसके पास चला जाता है ना, तो वो निराश नहीं होता, उसका काम बन जाता है। तो हमने तो खुद ही अपना भाई धूना रमा रखा, हमें किसी से क्या लेना। प्रसंगवश कोई मित्र था और ये परीक्षित साधना जो है, जिसको इच्छा हो वही फ़ोन करे, फालतू समय ना ख़राब करना, मेरा भी आपका भी। और उस नंबर जो नंबर मैंने दिया है स्क्रीन पे eight one nine four nine five one three eight one, इसके ऊपर कृपया कॉल ना करें, वीडियो ऑडियो या व्हाट्सएप कॉल ना करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद होगा। मैं आपके लिए और भी ढेरों अच्छी जागृत और उग्र साधनाएं लाने के लिए तत्पर हूँ। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। इसके सब्सक्राइबर बढ़ाइए चैनल के, ये आपका अपना चैनल है, मेरा चैनल नहीं है। अगली वीडियो में मिलते हैं, धन्यवाद।